स्थायी समिति अध्यक्ष प्रकाश भोयर ने पत्रकारों से चर्चा में बताया कि चुनाव नजदीक है, ऐसे में लघु निविदा निकालकर आवश्यक काम शुरू किए जाने चाहिए, लेकिन स्टेशनरी घोटाले के बाद मनपा प्रशासन और खासकर वित्त विभाग का काम कछुआ गति से चल रहा है।
मनपा में हुए स्टेशनरी घोटाले ने शहर में जारी विकास कार्यों पर ही ब्रेक लगा दिया है। जिन सड़कों का काम 31 दिसंबर के पहले शुरू होना था, उनकी कार्यादेश तक की प्रक्रिया तक पूरी नहीं हो पाई। इतना ही नहीं, अन्य विभागों से संबंधित फाइलें भी वित्त विभाग में आकर अटक गई है। मुख्य लेखा व वित्त अधिकारी विजय कोल्हे दिसंबर के अंतिम दिन सेवानिवृत्त हो गए। वहीं स्टेशनरी घोटाले में नाम आने की वजह से विभाग के कुछ अधिकारियों को निलंबित कर दिया गया है। इसी बीच उपायुक्त विजय देशमुख को विभाग का चार्ज दिया गया था। उनका तबादला वाड़ी नगर परिषद में किए जाने की खबर है। वहीं सामान्य प्रशासन विभाग के भी कुछ अधिकारियों के घोटाले में लिप्त होने के आरोप लग रहे हैं। ऐसे में उक्त दोनों विभाग का काम लगभग ठप सा पड़ा हुआ है। यही कारण है कि शहर के विकास कार्य पर अपरोक्ष रूप से ब्रेक लग गया है।
पंचवीस करोड रुपयाचं आम्ही बजेट रिप्रोप्रिएशन केलं सिमेंट रस्त्याने डांबरीकरणाकरता. पण आताही त्या ज्या माध्यमातून ज्या फास्टली आपल्याला या बज फाईल्स मंजूर करायला पाहिजे होत्या तशा प्रशासनाने अजूनही केल्या नाही. मग मी ने मी नाराजी व्यक्त केली की ताबडतोब तुम्हाला या फाईल्स तुम्हाला ल कराव्या लागतील कारण नगरसेवकाची कामे थांबलेली आहेत आणि हे जाणून बुजून लेट करण्याचा प्रकार प्रशासनाच्या माध्यमातून होतो आहे. कारण आतापर्यंत आचारसंहिता होती आणि आमचंही कॉर्पोरेशनचं इलेक्शन केव्हा लागतं या संबंधीची माहिती नाही. जवळपास जर पंधरा दिवसात जर कार्पो इलेक्शन लागलं तर ते सुद्धा कामं थांबून जातील. पण यामध्ये डिले करण्याचा प्रयत्न हा प्रशासनाच्या माध्यमातून होत आहे असा माझा आरोप आहे.
भोयर ने कहा कि जनता के हित में मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी को वित्त विभाग सहित अन्य विभागों के कामकाज को गति देने के लिए ध्यान देना चाहिए। उन्हें वित्त विभाग को फुल टाइम मुख्य लेखा और वित्त अधिकारी देना चाहिए। अगर ऐसा नहीं हुआ तो गति अवरुद्ध होगी, जिसका सीधा असर जनता पर पड़ेगा। वैसे भी कोविड काल की वजह से nagpur मनपा में पिछले दो वर्षों से विकास कार्य नहीं हो पाए हैं। मनपा के विभिन्न विभागों की कमाई की समीक्षा किए जाने की जानकारी स्थायी समिति ने दिया। उन्होंने कहा कि मनपा के अधिकारियों कर्मचारियों का ध्यान कमाई बढ़ाने की तरफ बिल्कुल भी नहीं है। कहा जा रहा है कि मनपा की आर्थिक स्थिति खराब है, लेकिन वास्तविकता में कमाई बढ़ाने के लिए प्रशासनिक स्तर पर कोई विशेष कदम नहीं उठाए गए। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, nagpur.